आज हम आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने वाले हैं जो बहुत ही टेस्टी बनती है और इसे आप दो महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। Hello friends, welcome back to my kitchen. मैं हूँ रामेश्वरी और आज हम बनाने वाले हैं सूजी से बहुत ही बढ़िया नमकीन। सबसे पहले एक बोल में हम लेंगे एक कटोरी पानी। आप किसी भी बर्तन से एक मेज़रमेंट सेट कर लीजिए और उससे सारे मेज़रमेंट कीजिए और थोड़ा सा नमक और यहाँ पर मैंने एक टेबलस्पून ऑयल लिया है। अब इसे हमें गैस पर गरम करना है, बॉईल नहीं करना है पानी को, थोड़ा सा अच्छा सा इसे गरम कर लेना। अब यहाँ पर हम गैस बंद कर देंगे और इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे एक कप सूजी। ये फाइन सूजी है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है, इसमें कोई भी लम्स नहीं होने चाहिए। तो देख सकते हैं आप, ये सूजी ने बहुत अच्छे से पानी एब्जॉर्ब कर लिया है और अब इसे हमें ढक कर रख देना है 10 से 15 मिनट के लिए। तो इसे हम 15 मिनट के लिए रेस्ट कर लिए रख देंगे। तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर कढ़ाई में एक टेबलस्पून ऑयल डाला है और अब हम इसमें डालेंगे काजू और बादाम। तो यहाँ पर मैंने 8 से 10 काजू और 8 से 10 बादाम लिए हैं और उसे हमने बीच से कट कर लिया है। थोड़ा सा इन्हें हमें रोस्ट कर लेना है गोल्डन, जिससे कि इनका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। थोड़े थोड़े गोल्डन ब्राउन हो गए हैं तो अब यहाँ पर हम मखाना ऐड करेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर किशमिश भी ऐड कर सकते हैं। इन्हें भी थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे ताकि मखाना जो है वो भी क्रिस्प हो जाए। ड्राई फ्रूट्स रोस्ट हो चुके हैं तो इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे और अब हम इसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल और डालेंगे और अब हम इसमें डाल रहे हैं एक कटोरी मूंगफली। तो इस मूंगफली को हमने पहले भून लिया था रोस्ट करके और इसके छिलके निकाल लिए हैं, लेकिन सारे छिलके नहीं निकाले हैं, आधे छिलके निकालने हैं और आधे छिलके हैं, जिससे कि इसका जो कलर है ना वो अच्छा सा दिखता है। तो इसके बाद इसे जब थोड़ा सा हम रोस्ट कर लेंगे ऑयल के साथ, तो यहाँ पर ऐड करेंगे मीठी नीम की पत्ती। तो यहाँ ढेर सारी मीठी नीम की पत्ती ऐड कीजिए, इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है नमकीन में। इन्हें भी थोड़ा सा रोस्ट कर लेना। गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। यहाँ पे मैं मिला रही हूँ एक चम्मच चीनी। आप यहाँ पर पीसी हुई चीनी भी ऐड कर सकते हैं। चीनी मिलाने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सबसे पहले मैंने चीनी इसलिए ऐड की है क्योंकि अभी थोड़ा थोड़ा गर्म है मिक्सचर, तो चीनी जो है मेल्ट हो जाएगी। यहाँ पर डालेंगे एक चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच काला नमक, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और अमचूर पाउडर। अब थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। अच्छे से सारे मसालों को मिक्स कर लेंगे। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर लेंगे और उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है।
तो ये बढ़िया सा क्रिस्पी आपका ड्राई फ्रूट्स नमकीन भी तैयार हो चुका है। आप चाहे तो इसे इस तरीके से भी ऐसे ही खा सकते हैं, लेकिन अभी हम सूजी के सेव बना रहे हैं। तो इसके लिए अब हमें चाहिए होंगे दो उबले हुए आलू। एक ग्रेटर की हेल्प से ऐसे हमें ग्रेट कर लेना है। इसे मसलना या फोड़ना नहीं है, न तो फिर वो मोटे मोटे से आलू रह जाएंगे तो अच्छे से नमकीन नहीं बनेंगे, इसलिए इसे इस तरीके से ग्रेट कर लीजिए। आलू तैयार है, अब इसे साइड में रख देंगे और सूजी देख लेंगे। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं, सूजी बहुत अच्छे से फूल चुकी है। अब इसे हमें थोड़ा सा इसे मालिश करना है, इसे मसलना है। तो इस तरीके से इसे मसल कर इसका एक डो तैयार करना है हमें। देख सकते हैं कितनी चिकनी हो चुकी है सूजी, बहुत अच्छे से फूल गई है। अब इसमें हम आलू ऐड कर देंगे और इसे भी मिक्स कर लेना है और इसका एक हमें डो तैयार करना है। अच्छे से इसका डो तैयार हो चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा तेल। तेल मिलाकर इसे हमें मिक्स कर देना है इस तरीके से। अब एक namkeen मेकर के सहायता से जो सेव बनाने की मशीन होती है उसको हम लेकर अंदर से इस तरीके से ग्रीस कर लेंगे। और जो सबसे बारीक वाली होती है उससे थोड़ा सा मोटी वाली जाली मैंने इसमें लगाया है और इसमें इस तरीके से इसे रोल करके इस डो को डालेंगे हम। namkeen मेकर की सहायता से सेव बहुत आसानी से बन जाते हैं और इसे आप आसानी से ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। ऑनलाइन परचेज़ की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी। बहुत आसानी से इससे नमकीन तैयार हो जाते हैं और इसे हैंडल करना बहुत ही इजी होता है। इस तरीके से बंद करने के बाद इस बटन को प्रेस कर देने से बहुत आसानी से नमकीन निकल जाते हैं। देखिए कितनी आसानी से बढ़िया से नमकीन तैयार हो रहे हैं। मीडियम फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हमें फ्राई करना है। देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है सेव का। बस ऐसे ही इन्हें फ्राई करके हमें सारी सेव तैयार कर लेनी है। इस तरीके से आप एक बार सेव ज़रूर बनाकर देखिए, ये बहुत ही क्रिस्प और टेस्टी बनते हैं। आप चाहे तो इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन आज हमें इनका नमकीन मिक्सचर बनाना है। तो इसमें अब जो सारे हमने ड्राई फ्रूट्स वगैरह जो रेडी करके रखे हैं वो सब मिक्स कर लेंगे। तो बहुत ही हल्के हाथों से इन्हें मिक्स करना है, क्योंकि ये बहुत खस्ता होते हैं सेव, तो जल्दी से टूट जाते हैं। तो इन्हें अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इस तरीके से नमकीन बनाकर आप इन्हें एक एयरटाइट कंटेनर में बंद करके दो महीने तक प्रिजर्व भी कर सकते हैं। दिवाली बस आने ही वाली है और दिवाली के समय में बहुत सारे काम होते हैं, तो इस तरीके से नमकीन बनाकर आप पहले से ही तैयारी करके रख सकते हैं। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबाकर और पर क्लिक कीजिए। हम मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thanks for watching.